जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे MP B Ed M Ed B A B Ed B S C B Ed B P Ed M P Ed fourth round या एडिशनल राउंड की मेरिट लिस्ट के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है उन्नीस तारीख है और उन्नीस तारीख को हमारी फोर्थ या एडिशनल राउंड की जो मेरिट लिस्ट आने वाली थी वो हमारी आ चुकी है। हमें कैसे चेक करना है वो हम बताएंगे इस वीडियो के माध्यम से, तो वीडियो को शेयर कर देना है सभी के साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले हमें इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है, लिंक डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप इस वेबसाइट पर आ जाना, ठीक है। इसके बाद आपको काउंसलिंग एक्टिविटीज़ दिखाई देंगी और इसमें आपने जिस कोर्स में एडमिशन लिया उस कोर्स के जो नाम है वो दिखाई दे जाएंगे, उस पर आपको क्लिक करना है। लेकिन बीएड के यहाँ पर दो ऑप्शंस दिखाई देंगे, जो फर्स्ट वाला है वो गवर्नमेंट कॉलेज के लिए और सेकंड वाला है प्राइवेट कॉलेज के लिए, ठीक है। तो हम सेकंड वाला देख रहे हैं प्राइवेट कॉलेज के लिए बीएड का, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे जो कि दो साल वाला है, ठीक है। और जैसा कि आप सभी को पता है कि उन्नीस तारीख को जो लिस्ट आने वाली थी वो आ चुकी है, एक पच्चीस को आएगी, एक उन्नीस को। उन्नीस वाली लिस्ट में होता क्या है कि हमें यहाँ पर केवल और केवल रैंक का पता चलता है, यहाँ पर हमें कॉलेज का पता नहीं चलेगा कि हमें कॉलेज कौन सा अलॉट किया गया है, हमें कौन सा कॉलेज मिला है वो हमें पच्चीस जुलाई को पता चलेगा, ठीक है। बात समझ में आ गई आपको। इसके बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, तीन ऑप्शंस दिखाई देंगे, आवश्यक सूचना, प्रवेश प्रक्रिया, डाउनलोड। तो आपको प्रवेश प्रक्रिया पर क्लिक करना है। इसके बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर लिंक दिखाई देगा मेरिट लिस्ट एडिशनल राउंड, जो कि उन्नीस जुलाई को एक्टिवेट किया गया, तीस जुलाई तक एक्टिवेट रहेगा। क्लिक here वाले ऑप्शंस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, एप्लीकेशन नंबर डालने का ऑप्शन आएगा, दो सौ, सॉरी बीस चौबीस चौबीस से स्टार्ट होता है, वो हमें एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर फिल करना है इस तरह से, ठीक है। कैप्चा कोड का आंसर डाल देना, जो भी कैप्चा कोड का आंसर डालना है जो आपके केस में आता है, व्यू डिटेल्स पर क्लिक कर देना। इसके बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर हमें क्या दिखाई देगा, यहाँ पर हमें सबसे पहले रैंक दिखाई देगी, हमारी रैंक कितनी, साथ ही टोटल कैंडिडेट दिखाई देंगे, टोटल कैंडिडेट कितनी है, यानी कि जो बीएड का हम जो देख रहे हैं उस बीएड में कितने कैंडिडेट हैं जो कि रजिस्ट्रेशन करवाया है और उन स्टूडेंट में से हमारी जो पोजीशंस है वो कितने नंबर पर आ रही है वो दिखाई देगी। और ये जो पोजीशंस आपकी दिखाई देगी आपकी परसेंट के आधार पर, जितनी कम आपकी परसेंट होगी पोजीशन उतनी ही ज़्यादा होगी, और जितनी आपकी ज़्यादा परसेंट होगी पोजीशन उतनी ही कम होगी, और जितनी कम पोजीशंस होगी उतनी ही हमारे लिए अच्छा रहेगा। लेकिन इस बार एक अच्छी बात है कि स्टूडेंट रजिस्टर्ड बहुत कम है, पैंतालीस हज़ार है। पहले तो साठ हज़ार, सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार तक स्टूडेंट पहुंच जाते थे first second and third round में, लेकिन इस बार जो स्टूडेंट नंबर ऑफ स्टूडेंट है वो कम हो चुके हैं, पैंतालीस हज़ार पाँच सौ छः हो चुके हैं बीएड में, ठीक है। चलिए अब आपको क्या करना है तो मैं बता दूं, अब आपको केवल और केवल जो अगली लिस्ट का इंतजार करना है जो पच्चीस तारीख को आएगी, जो कि हमारी कट ऑफ लिस्ट के नाम से आएगी। इसमें हमें पता चलेगा कि हमें कौन सा कॉलेज अलॉट किया गया, कौन सा कॉलेज अलॉट नहीं किया गया, ठीक है। ये केवल रैंक लिस्ट थी, इसके बाद में आएगी हमारी कट ऑफ लिस्ट, जिसमें हमें पता चलेगा कि कौन सा कॉलेज अलॉट किया गया है। तो हमें अब केवल केवल पच्चीस तारीख का इंतजार करना है। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।